नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम 30 अगस्त 2022 को रेलवे ग्रुप डी का दूसरे शिफ्ट का जो एग्ज़ाम हुआ है, इसमें पूछे गए जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वह आपको टेलीग्राम चैनल केवी गुरुजी या केवी गुरुजी डॉट इन के ऊपर मिल जाएगी, वहाँ से आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा पहले फेज का जो आपके सारे शिफ्ट का एग्ज़ाम हुआ है उसकी ई बुक अगर आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे आपको लिंक मिल जाएगी, या फिर नीचे आपको शिफ्ट वाइज फ्री पीडीएफ की लिंक भी मिल जाएगी, तो वहाँ से आप लोग फ्री पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। देखिए, करंट अफेयर्स में एक प्रश्न पूछा गया था कि 2020 में जो टोक्यो ओलंपिक हुआ है इसमें भारत ने कितने रजत पदक जीते। तो अगर हम लोग सिल्वर मेडल की बात करते हैं तो भारत ने इसमें टोटल दो सिल्वर मेडल जीता था। और आपको ये ध्यान रखना है कि एक सिल्वर मेडल मीराबाई चानू ने आपके वेट लिफ्टिंग में जीता था और दूसरा जीता था रवि कुमार दाहिया ने, और इन्होंने आपके रेसलिंग में सिल्वर मेडल जीता था। भारत ने टोटल यहाँ पर सात मेडल जीते थे, जिसमें आपका एक गोल्ड मेडल था जिसको नीरज चोपड़ा ने जीता था, दो आपके रजत पदक थे और चार कांस्य पदक हैं। कांस्य पदक विजेताओं के नाम भी आप लोग ध्यान रखिएगा। एक तो हमारे बजरंग पुनिया हैं रेसलिंग वाले, पीवी सिंधु हैं आपके बैडमिंटन की, लवलीना बोरगोहेन हैं जो कि आपके बॉक्सिंग के खिलाड़ी हैं। तो ये हमारे कांस्य पदक विजेता थे। अगला प्रश्न पूछा गया कि वर्ष 2022 में सुमित अंटिल को पद्मश्री दिया गया, तो आपको बताना है कि वह किस खेल से संबंधित थे। तो सुमित अंटिल की अगर हम लोग बात करते हैं, ये आपके पैरा भाला फेंक के खिलाड़ी हैं। इससे पहले अवनी लेखारा के बारे में पूछा जा चुका है और उस समय मैंने आपको बताया था कि 2022 में टोटल हमारे आठ ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो नीरज चोपड़ा, सुमित अंटिल, प्रमोद भगत, शंकर नारायण मेनन, फैसल अली धर, वंदना कटारिया, ब्रह्मानंद शंखवलकर और आपकी हैं अवनी लेखारा। आपको ये भी ध्यान रखना है कि देवेंद्र झाझरिया जो कि हमारे पैरा भाला फेंक के ही खिलाड़ी हैं, वो आपके इस साल पद्म भूषण पुरस्कार प्राप्त किए और पद्म भूषण पुरस्कार प्राप्त करने वाले वह भारत के पहले पैरा एथलीट बने हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि 2020 में गणतंत्र दिवस की परेड में भारत के मुख्य अतिथि कौन थे। तो आपको ये ध्यान रखना है कि मुख्य अतिथि थे जेयर बोल्सोनारो। कौन है वो? तो ब्राज़ील के राष्ट्रपति हैं जो कि 2020 में हमारे यहाँ पर रिपब्लिक डे के परेड में चीफ गेस्ट थे। नाम इनका है जेयर बोल्सोनारो। आपको ये भी ध्यान रखना है कि 2021 और 2022 में कोविड नाइन्टीन के कारण ये जो आपके रिपब्लिक डे की परेड है इसमें कोई भी चीफ गेस्ट नहीं था।
आपको ये भी ध्यान रखना है कि 2021 और 2022 में जो आपके राज्यों की झांकी निकाली गई उसमें उत्तर प्रदेश की झांकी को पहला स्थान मिला है, जबकि 2020 में असम की झांकी को पहला स्थान मिला था। अगला प्रश्न पूछा गया कि फरवरी 2022 में ट्रांसजेंडर और भिक्षुओं के लिए केंद्र सरकार ने कौन सी योजना लॉन्च की है? तो ये जो स्कीम है इसका नाम है स्माइल। तो शायद आप सभी लोगों ने इसके बारे में पढ़ा होगा। स्माइल का पूरा नाम है support for marginalised individuals for livelihood and enterprises. तो जो भी हमारे देश में ट्रांसजेंडर और भीख मांगने वाली कम्युनिटी है उनके लिए सरकार के द्वारा स्माइल योजना को शुरू किया गया है। अगला प्रश्न पूछा गया, ये तो भैया पीछा नहीं छोड़ रहा है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संविधान में शामिल किया गया। तो ये आपका तिहत्तरवां संविधान संशोधन है जो कि उन्नीस सौ बानवे में हुआ था और 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को पंचायती राज व्यवस्था को आपके संविधान में शामिल किया गया था। इसके माध्यम से हमारे संविधान में एक नया भाग, भाग नौ, एक नई अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची और टोटल आपके 16 आर्टिकल यानी कि दो सौ तिरालीस से दो सौ तिरालीस ओ तक इसको भी भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। अगला प्रश्न पूछा गया कि 2004 में किस भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया? तो ये भी लगातार पीछा किए हुए हैं शास्त्रीय भाषा वाले, ध्यान रखिएगा 2004 में हमारे देश की जो पहली क्लासिकल लैंग्वेज है वो आपकी तमिल बनी थी। टोटल आपके देश में छः क्लासिकल लैंग्वेज हैं, जिसमें से तमिल को 2004 में, कल संस्कृत पूछा गया था जिसको 2005 में, कन्नड़ा को 2008 में, तेलुगु को 2008 में, मलयालम को 2006 में और उड़िया को 2014 में दर्जा मिला है। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत निरोध व गिरफ्तारी से संरक्षण प्राप्त है? तो ये बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। ये हमारे संविधान का अनुच्छेद 22 है जिसके अंतर्गत आपको निरोध और गिरफ्तारी से संरक्षण प्राप्त है। आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारे संविधान में जो स्वतंत्रता का अधिकार है इसमें आपको आर्टिकल 19 से 22 जैसे चार आर्टिकल देखने को मिलेंगे। आर्टिकल 19 की अगर हम लोग बात करते हैं तो वो आपको वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार देता है। आर्टिकल 20 की बात करें तो अपराध दोष सिद्धि के संबंध में ये संरक्षण देता है। आर्टिकल 21 की बात करें तो प्राण और दैहिक स्वतंत्रता और जो आपके निजता का अधिकार आज पहले शिफ्ट में पूछा गया था वो आर्टिकल 21 में आपको मिलेगा। इसी प्रकार से आर्टिकल 21 ए की बात करें तो 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा, ये भी कई बार पूछा जा चुका है। और आर्टिकल 22 में गिरफ्तारी के संबंध में संरक्षण का प्रावधान है।
अगला प्रश्न पूछा गया, ये भी आपके कल पहले शिफ्ट में पूछा गया था, बस थोड़ा सा तरीका अलग था। कृष्णा नदी कहाँ से निकलती है? तो महाराष्ट्र में जो आपके महाबलेश्वर की पहाड़ियाँ हैं वहाँ से कृष्णा नदी निकलती है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि टोटल पाँच नदियाँ हैं जो कि महाबलेश्वर की पहाड़ियों से निकलती हैं। एक हमारी कृष्णा नदी है, एक कोयना नदी है, एक आपकी वेन्ना या फिर वेनी नदी है, एक सावित्री नदी है और एक नदी का नाम है गायत्री। अगला प्रश्न पूछा गया कि भारत में जो तीसरी पंचवर्षीय योजना है इसका समय क्या था? तो आपको पता होना चाहिए एक अप्रैल 1961 को ये शुरू हुआ था और 31 मार्च 1966 को ये समाप्त हुआ था। और इसके जो हमारे वास्तुकार थे उनका नाम गॉडजिल था, इसीलिए इसे हम लोग गॉडजिल योजना के नाम से भी जानते हैं। तो ये आप लोग 12 पंचवर्षीय योजनाएं देख सकते हैं। पहली उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक थी, दूसरी छप्पन से इकसठ, फिर इकसठ से छाछठ, फिर आपका तीन वर्षों का अवकाश था, फिर चौथी, फिर पांचवी, उसके बाद में रोलिंग प्लान चलता है तीन सालों तक, अठहत्तर, उन्यासी और अस्सी में। अस्सी में आपकी छठी आती है, फिर सातवीं उन्नीस सौ पचासी में, फिर आपके दो साल का गैप होता है नब्बे से बानवे में, फिर उन्नीस सौ बानवे से सत्तानवे, सत्तानवे से दो हज़ार दो, दो हज़ार दो से दो हज़ार सात और आखिरी वाली आई थी आपकी 2012 से 2017 तक। अगला प्रश्न पूछा गया कि धुआंधार जलप्रपात का जो निर्माण है ये किस नदी के द्वारा होता है? तो धुआंधार जलप्रपात की अगर हम लोग बात करें तो इसका निर्माण नर्मदा नदी के द्वारा किया जाता है। और आपको ये पता होना चाहिए कि अमरकंटक की पहाड़ियों से नर्मदा नदी आपकी निकलती है, जो कि सतपुड़ा और विंध्यन पहाड़ियों के बीच से जाती है और इसी के द्वारा मध्य प्रदेश में जो जबलपुर नाम का शहर है यहाँ पर धुआंधार जलप्रपात का निर्माण किया जाता है। एक प्रश्न शायद ये भी आया था कि युविका नाम का जो प्रोग्राम है ये किसके द्वारा शुरू किया गया? तो वैसे ये 2019 का करंट अफेयर्स है। इसरो के द्वारा 13 मई 2019 को युविका नाम का ये प्रोग्राम शुरू किया गया था। क्या नाम है इसका पूरा? तो इसका पूरा नाम है यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम, जिसे हम लोग युविका के नाम से जानते हैं। और मुख्य रूप से स्पेस एजुकेशन और ट्रेनिंग के पर्पज़ से इसरो ने आपके यहाँ पर जो डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस है उसकी मदद से इस प्रोग्राम को शुरू किया था। तो बताइएगा कमेंट में कि क्या ये प्रश्न आया था या फिर नहीं। अब आते हैं केमिस्ट्री पर। तो केमिस्ट्री में एक प्रश्न पूछा गया था कि डोबेराइनर का जो त्रिक नियम है इसकी सीमाएं क्या थी। तो आप सभी को ये पता होना चाहिए कि डोबेराइनर महोदय ने जो अपने त्रिक का नियम दिया था इसमें इन्होंने तीन एटम को लेकर के ये बताया था कि अगर हमारे पास में दो एटम ऐसे हैं जिनके परमाणु द्रव्यमानों का अगर हम लोग औसत लेते हैं तो आपके तीसरे एलिमेंट का परमाणु द्रव्यमान यहाँ पर प्राप्त होगा।
तो इनका जो ये नियम था वो केवल तीन ट्रायड के ऊपर लागू था। अब ध्यान रखिएगा कहीं कहीं पर आपको पांच ट्रायड भी पढ़ने को मिलता है, तो ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि डोबेराइनर के द्वारा सिर्फ आपके तीन ट्रायड की खोज की गई थी, जितने भी उस समय अवेलेबल एलिमेंट थे। वैसे ये पांच ट्रायड भी कई बार आपको पढ़ने को मिलेंगे। तो पहले में आपका लिथियम, सोडियम और पोटेशियम था, दूसरे में आपका कैल्शियम, स्ट्रॉन्शियम और बेरियम था, तीसरे में आपका कैल्शियम, ब्रोमीन और आयोडीन था, फिर आपके चौथे में सल्फर, सेलेनियम और टेलुरियम था, फिर आपका आयरन, कोबाल्ट और निकल था। तो ये आपके पांच ट्रायड हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को किस क्रम में व्यवस्थित किया गया है। तो बहुत ही सिंपल सा है, आपको मैं पहले ही भी बता चुका हूँ कि मेंडलीफ के द्वारा जो अपनी पीरियोडिक टेबल बनाई गई थी, या फिर डोबेराइनर ने जो त्रिक का नियम दिया था, या न्यूलैंड का जो ऑक्टेव रूल है, इन सभी का जो ये सारे नियम थे वो आपके परमाणु द्रव्यमान के ऊपर बेस्ड थे। 1913 में हेनरी मोजले के द्वारा जो आपकी आधुनिक आवर्त सारणी बनाई जाती है, इसको इन्होंने बढ़ते परमाणु क्रमांक के क्रम में व्यवस्थित किया था। आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो आपकी मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है इसमें टोटल 118 एलिमेंट हैं। इसके अलावा इसमें से जो 94 हैं वो आपके नेचुरल हैं। वहीं पर अगर हम लोग 24 एलिमेंट की बात करते हैं तो इनका निर्माण लैब में किया गया है, यानी कि ये आपके कृत्रिम हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि अम्ल और क्षार की अपक्रिया से क्या होगा। तो कुछ इसी प्रकार का ये प्रश्न था, बताइएगा कि क्या एग्जैक्ट यही था। तो अम्ल और क्षार की जब अपक्रिया होती है तो इससे आपका लवण बनता है और इससे आपका जो पानी है वो बाहर निकल जाता है। इसी अपक्रिया को हम लोग उदासीनीकरण अपक्रिया के नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि सोडियम कार्बोनेट जल के साथ अपक्रिया करके क्या उत्पाद बनाएगा। तो सोडियम कार्बोनेट की अगर हम लोग बात करें, ये आपके पानी के साथ अपक्रिया करके बेकिंग सोडा और कास्टिक सोडा का निर्माण करता है। अपक्रिया आप लोग देख सकते हैं, सोडियम कार्बोनेट यहाँ पर अपक्रिया कर रहा है आपके एच टू ओ के साथ में। ये आपका धोने वाला सोडा है और ये आपका खाने वाला सोडा है। इसके अलावा यहाँ पर कास्टिक सोडा यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड का निर्माण होता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि किस अम्ल को म्यूरिएटिक अम्ल के रूप में जाना जाता है। तो जो आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है जो कि एक स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, इसी को हम लोग म्यूरिएटिक एसिड के नाम से भी जानते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि ये हमारे हाइड्रोजन क्लोराइड का एक्वस सोल्यूशन होता है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि पाचन के दौरान जो हमारा पेट है उसके द्वारा भी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को ही स्रावित किया जाता है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि ब्लीचिंग पाउडर जो है इसका उपयोग कहाँ पर होता है या क्या होता है। ब्लीचिंग पाउडर की अगर हम लोग बात करें, इसे हम लोग विरंजक चूर्ण भी कहते हैं। तो पानी के शुद्धिकरण में, खास तौर पे जो टंकी वाला पानी होता है, क्लोरीन के उत्पादन में, ऑक्सीकारक एजेंट के रूप में, जो आपके कपड़ों का रंग उड़ाया जाता है यानी कि कपड़ों के विरंजन में, तो इन सभी में इसका यूज होता है। फार्मूला इसका है सी ए ओ सी एल टू और इसे हम लोग सोडियम हाइपोक्लोराइड के नाम से जानते हैं। आपको ये भी ध्यान रखना है कि जब बुझा हुआ चूना सी एल टू के साथ में अपक्रिया करता है तो इसके परिणाम स्वरूप ब्लीचिंग पाउडर का निर्माण होता है और ये ऑलरेडी दो तीन बार आपके ग्रुप डी में आ चुका है। अब आते हैं फिजिक्स पर। तो भैया फिजिक्स में हमेशा की तरह आपके न्यूमेरिकल ही ज़्यादा पूछे गए हैं, तो न्यूमेरिकल में हो सकता है डेटा मेरा थोड़ा इधर उधर हो, लेकिन जो प्रश्न पूछा गया था वो आपके कुछ इसी प्रकार के पूछे गए थे। देखिए एक प्रश्न आया था कि तीन ओम और छः ओम के आपके पास में दो प्रतिरोध हैं जिनको आप लोग समानांतर में छः वोल्ट की बैटरी के साथ में जोड़ देते हैं। तो कुछ इस प्रकार का बनेगा। मान लीजिए ये हमारा एक रेजिस्टेंस हो गया, यहाँ पर दूसरा हो गया है, उसके बाद में इस प्रकार से हमने इसको बैटरी से कनेक्ट कर दिया है, यहाँ बैटरी लगी हुई है। तो आपको बताना है बैटरी छः वोल्ट की है, तो यहाँ पर दोनों के लिए विद्युत धारा का मान बताना है। ध्यान रखिएगा जब हम लोग समानांतर क्रम की बात करते हैं तो तीन आपको विद्युत धारा देखने को मिलेगी। एक तो हमारा आई हो जाएगा, एक विद्युत धारा आपकी I one होगी और एक विद्युत धारा हो जाएगी आई टू। तो सबसे पहले हम लोग जो तुल्यात्मक रेजिस्टेंस है उसको निकालेंगे, यानी कि one upon R equal to one by three plus one by six. इसे आप लोग थोड़ा सा सॉल्व करेंगे तो दो ओम आ जाएगा हमारा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। अब अगर हम लोग पूरे परिपथ के लिए बात करते हैं, यानी कि यहाँ से जो आई बह रहा है तो I इक्वल टू हो जाएगा V divided by are, यानी कि छः डिवाइडेड बाई दो, और यहाँ से वैल्यू आ जाएगी तीन एम्पियर, यानी कि यहाँ से जो धारा जा रही है वो तीन एम्पियर की है। जब हम लोग I one की बात करेंगे, यानी कि तीन ओम वाले की बात करेंगे, तो छः से फिर हम लोग तीन को डिवाइड करेंगे, दो एम्पियर हो जाएगा, यानी कि इसमें आपका दो एम्पियर की धारा जा रही है, बचा हुआ एक एम्पियर इसमें जाएगा, इसे भी आप लोग निकाल सकते हैं। I two equal to V divided by R two, तो सिक्स को डिवाइड करेंगे सिक्स से, एक एम्पियर यहाँ पर आ जाएगा। हमेशा यह ध्यान रखिएगा कि जब भी हम लोग समानांतर क्रम की बात करेंगे तो वहाँ पर आपके जितने भी रेजिस्टेंस होंगे उनके लिए धारा अलग-अलग होगी, लेकिन अगर ये आपके श्रेणी क्रम में जुड़े हैं तो उसके लिए आपकी जो धारा है वो बिल्कुल समान होती है।
अगला प्रश्न पूछा गया और ज़्यादा सिंपल कि 10 ओम के प्रतिरोध से 0.6 एम्पियर की धारा बह रही है तो एक सेकंड में उत्पन्न ऊर्जा क्या होगी। सिंपल सा प्रश्न है, हीट एनर्जी होता है आई स्क्वायर आर टी या फिर B square T divided by R. यहाँ पर आपके पास में आई, आर और टी गिवन है, तो simply point six multiplied by point six multiplied by ten करेंगे और वैल्यू आपकी आ जाएगी 3.6 जूल। कितना? 3.6 जूल यहाँ पर आपकी हो जाएगी हीट एनर्जी। अगला प्रश्न पूछा गया था दर्पण से कि अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी है वो 15 सेंटीमीटर है, प्रतिबिंब की दूरी आपकी 45 सेंटीमीटर है, तो वस्तु की आपको दूरी बताना था। सिंपल सा प्रश्न है, मैंने आपको बताया डेटा थोड़ा इधर उधर हो सकता है क्योंकि डेटा मुझे एग्जैक्ट पता नहीं चला था। देखिए, जब हम लोग दर्पण की बात करते हैं तो दर्पण के लिए फार्मूला होता है one divided by F equal to one upon B plus one upon U. ये जो साइन कन्वेंशन है ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए। अगर ये आपको पता है तो आप तेज़ी के साथ में प्रश्नों को सॉल्व कर पाएंगे। तो अवतल दर्पण के लिए फोकस दूरी भी निगेटिव है, वस्तु की दूरी भी निगेटिव है और इमेज की दूरी भी आपकी निगेटिव हो जाएगी। एक कंडीशन आती है जब ये होता है पॉजिटिव। तो यहाँ पर आप लोग फोकस दूरी को माइनस के साथ रखेंगे, v जो आपका है वो माइनस फोर्टी फाइव है, u हमको यहाँ पर फाइंड करना है। वन अपान यू को आप लोग इधर ले आएंगे तो ये हमारा माइनस वन अपान फिफ्टीन और ये इधर आकर के पॉजिटिव होगा तो one divided by forty five. LCM लेंगे तो 45 एलसीएम आ जाएगा, यहाँ पर माइनस तीन, यहाँ पर प्लस वन होगा और वैल्यू आपकी आएगी minus two divided by forty five, यानी कि जो हमारे वस्तु की दूरी है वह आपकी 22.5 सेंटीमीटर होगी और कुछ इस प्रकार का आपका इमेज बनेगा, यानी कि जो फोकस दूरी है ये 15 है, इससे थोड़ी सी और आगे आपने वस्तु को रखा हुआ है और जो आपकी इमेज है वो 45 सेंटीमीटर पर बन रही है। आप कह सकते हैं कि जो इमेज है वो वास्तविक है, ये इमेज आपकी उल्टी है और ये आपकी वस्तु से बड़ी इमेज बनी है। अगला प्रश्न उत्तल दर्पण से आया था कि फोकस दूरी अगर 10 सेंटीमीटर है और वस्तु की दूरी 15 सेंटीमीटर है तो फिर आपको प्रतिबिंब की स्थिति को बताना था। फिर ध्यान रखिएगा कि उत्तल दर्पण के लिए फोकस दूरी हमेशा पॉजिटिव होता है, वस्तु की दूरी हमेशा नेगेटिव होती है और इमेज की दूरी होती है हमेशा पॉजिटिव। आइए यूज करते हैं दर्पण फार्मूले को कि one divided by F equal to one by V minus one by U. फिर यहाँ से हम लोग वन बाई वी को फाइंड करेंगे, वैल्यू रखेंगे साइन के साथ, तो फोकस दूरी आपका पॉजिटिव है, यू आपका हमेशा नेगेटिव होता है तो ये माइनस फिफ्टीन हो जाएगा। One upon B equal to one divided by ten minus one divided by fifteen होगा। यहाँ से आप लोग एलसीएम लेंगे तो ये तीस हो जाएगा। सॉल्व करेंगे तो वैल्यू आपकी आ जाएगी बी इक्वल टू तीस सेंटीमीटर। अब कौन सी स्थिति होगी तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार की स्थिति होगी। यहाँ पर जो हमारी फोकस दूरी है वो आपकी दस सेंटीमीटर है। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर वस्तु की दूरी की, तो ये आपकी 15 सेंटीमीटर है और वी हमारा 30 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो आभासी, सीधा और वस्तु से बड़ा यहाँ पर इमेज बनेगा। बायोलॉजी से मुझे कोई प्रश्न नहीं मिल पाया है, तो बायोलॉजी के प्रश्नों को इसीलिए हम डिस्कस नहीं करेंगे। इसके अलावा अगर आपको कोई प्रश्न याद है तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा, जिससे जो आने वाली इसकी पीडीएफ है उसमें उन प्रश्नों को शामिल किया जा सके। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।